राज़ोरी सेक्टर में सीमा पार से गुस्पेट की बड़ी साजस नाकाम एक आतंकी हुआ धेर तो वही चार को सेना ने तब हुचा राज़ोरी सेक्टर के जंगलों में भारी सेन बल हुआ तैनाथ एलोसी के आसपास की इलागों में सेना चला रही है एंट डीट टनल ओपरेशन नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं उंडियन न्यूज चलिए इन खबरों को विस्तार से जान लेते हैं तो दोस्तो जंगु कस्मीर में करीब एक महीने के पस्चात पुंच और राज़ोरी सेक्टर में एक बार फिर से सेना ने सर्च ओपरेशन चलाना च्टार्ट कर दिया है और सेना को यहां पर बहुत ही बड़ी कामिया भी मिली है इस इलाके में सेना के द्वारा घुसपेट को अपने खुफिया सूतरों के हिसाब से राज़ोरी और पुन्च सेक्टर वाले इलाके में सीमा के उस पार बहुत ही भारी तादाद में आतंकियों के होने की खबर मिली और यह आतंकी भारती सीमा में प्रविस करने का प्रियास कर रहे थे और मोकाई बारदात पर यहां पर सेना पहुच गई और जैसे ही सेना ने आतंकियों को प्रविस करते हुए देखा तो सेना ने आतंकियों से पाकस्तान बापस जाने को बोला परन्तु वो बाकस्तान जाने की बजाए भारत की सीमा में ही तेजी से दोड़कर आने लगे तब सेना ने उन पर फारें करी औ एक आतंकी मौकाई बारदाद पर ही धीर हो गया है इसके साथी सेना के सयोक्त आपरेशन में एलोसी के चार अलग अलग जगों से चार और आतंकीयों को गृफतार किया गया है और सेना इनसे लगातार पूँशताच कर रही है कि ये किस मकसद से घाटी में प्रवेश कर रहे थे और जो आतंकी मारा गया है उसके पास में भारी मातरा में हतियार और बिस्पोटक सामक गरी मिली है परंतो उस आतंकी क्या भी जान पहचान नहीं हो पाई है कि ये कौन था तो दोस्तों इसके पश्चाथ अब जो सेना है वो राजवरी सेक्टर में एक्टिव मोड पर आ चुकी है और इस इलाके में एंटी टनल ओप्रेशन चलाया गया है क्योंकि सुरक्षावलों को यह आसंका है कि आतंकी एक बार फिर से अपनी वही वाली रणने दिया पना सकते हैं कि टनल खोदकर भारती सीमा में घुसेंगे फिर इसके पस साथ राजवरी और यूर्प चम्मू कस्मीर की जो एलो सी सटाइला का है बहाँ पर भारती जमानों की तेनाती और ज़्यादा बढ़ा कर सुरक्षा को और कड़ा कर दिया है बहाँ की जम्मू कस्मीर की पलपल की खबर के लिए चैनल की साथ बने रहीगा वीडियो देखने के लिए धन्नबाद जैहन कुचिया भारत